नमस्कार, आप देख रहे हैं कोरोना से डरो ना। जी हाँ, ये है आज हमारा विशेष कार्यक्रम। मैं हूं अविनाश और इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आचार्य आशीष मंगाई। कोरोना वायरस का खतरा जो इस वक्त पूरे दुनिया पर मंडरा रहा है, WHO ने तो पूरे विश्व को वर्ल्ड हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर रखी है इसको लेकर, और सारे ही देशों में इस कोरोना वायरस को लेकर जो है चिंताएं बढ़ी हुई हैं। भारत में भी कई संदिग्ध कोरोना के पाए गए हैं, जांच चल रही है और कई तरह की बातें भी जो है कोरोना वायरस को लेकर हैं कि किस तरह से फैला, किस तरह से ये हुआ, क्या इसके प्रभाव हैं। तो आज हम इस कोरोना वायरस के ज्योतिषी प्रभाव, निदान और उपाय पर बात करेंगे आचार्य आशीष से। तो आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इस कार्यक्रम में। तो सबसे पहला सवाल आशीष जी ये है कि ये जो कोरोना वायरस है, कई बार देखने में आता है कि कई जो संक्रामक बीमारियां होती हैं कई कहीं भी हो जाती हैं, लेकिन ये आखिर चीन से ही क्यों पनपा?
जी बिल्कुल,
ये सभी लोगों का एक ये सवाल है और सभी लोगों के जहन में ये बात है, क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल। सर्वप्रथम तो मैं news world चैनल की पूरी टीम को साधुवाद देना चाहूँगा, बधाई देना चाहूँगा कि बहुत ही सामयिक विषय को लेके आज उन्होंने यहाँ चर्चा रखी है और मुझे ऐसी उम्मीद है कि इस जो कोरोना से डरो ना वाला जो कॉन्सेप्ट आप लेके आए हैं तो वो प्रभावी होगा और आम सभी दर्शकों के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होने जाएगा।
जी।
जहाँ तक आपका प्रश्न है कि ज्योतिषीय प्रश्न है कि चीन से ही इसकी शुरुआत क्यों हुई, तो उसका आंसर मैं इस प्रकार से करना चाहूँगा कि 26 दिसंबर 2019 को ग्रहण पड़ा था।
जी।
वो जो ग्रहण पड़ा था वो दरअसल धनु राशि में पड़ा था। धनु राशि जो है वो उत्तर पूर्व दिशा को बिलोंग करती है, तो उत्तर भारत से उत्तर पूर्व की यदि हम दिशा की बात करें तो वो चीन ही आता है। तो इसका एक ज्योतिषी कारण यह हो गया कि इस दिशा को लेके पड़ा।
हम्म।
और जब भी ज्योतिष में यह और चीज होती है कि जब भी पंचग्रही अथवा षष्ठग्रही योग बनता है और खासकर वह योग यदि ग्रहण के समय बन जाए तो कोई बड़ी प्राकृतिक आपदा से उसका अनुमान लगाया जाता है और ये वास्तव में दरअसल हुआ भी।
जी। जी जी। क्या क्या क्लाइमेट पर का क्या असर पड़ा इस पे, और जो संक्रमण जो फैला जो है उसका जो है मौसम पे किस तरह से प्रभाव, प्रभाव पड़ा, और मौसम खास तौर से इस वायरस को फैलाने में या इसके रोकथाम में कितना अहम भूमिका निभाता है?
जी देखिए, हो क्या रहा है, जो मेरी पिछले एक सवा महीने की कोरोना वायरस को लेकर स्टडी है वह यह है कि आर्द्रता और नमी वाले जो ह्यूमिडिटी वाला मामला होता है उस वाले इलाकों में ज़्यादा फैला है।
जी।
अगर बात हम चीन की करें तो चीन जो वुहान शहर जहाँ से निकला है वो चारों तरफ से तालाब एवं नदी से घिरा हुआ है। तो ये जो वायरस है, और इस वक्त अगर दूसरे शहरों को भी हम यदि देखते हैं जो कि तटीय इलाके हैं, तो जैसे सिंगापुर हुआ, नेपाल भी हुआ, वियतनाम हुआ, थाईलैंड हुआ, मलेशिया हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, तो इन सब तटीय वाले इलाकों में, पानी वाले इलाकों में जहां आर्द्रता नमी का प्रतिशत ज़्यादा रहता है, ये इस वायरस ने वहां ज़्यादा पांव पसारा है।
जी।
भारत में दूसरा आप देख पा रहे होंगे केरल में, क्योंकि केरल भी पानी समुद्र तट का तटीय इलाका है, तो आर्द्रता का इसमें बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ, आर्द्रता जिस क्षेत्र में जब में ज़्यादा रहती है, सूर्य का प्रकाश की अल्पता रहती है, वहां अभी ये समय ज़्यादा पांव ये अपने पसार रहा है।
जी। जी जी। तो ये बताइए आचार्य जी की ज्योतिषी एंगल से अब इसका खतरा कब तक है, क्योंकि अब ये जिस तरह से सारे ही देश जो हैं पूरी दुनिया के तमाम देशों में ये सब सचेत हो गए हैं और कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से ये इसका खतरा टले, और क्योंकि अभी इसके लिए कोई दवा तो अभी ईजाद हुई नहीं है कि जिस जिसको लेकर आश्वस्त हों तमाम लोग कि ये दवा खाने से या ये इंजेक्शन लगाने से ये चीज़ ठीक हो, कोई वैक्सीनेशन का भी अभी कोई इसमें नए नई ईजाद नहीं हुई है, तो आखिर ये खतरा कब तक है, कब तक रहेगा अभी मंडराता हमारे लोगों?
बिल्कुल जी जी हाँ देखिए, अगर ग्रह गोचर और अगर राशि गोचर के हिसाब से हम इसको समझने की कोशिश करें तो सूर्य नामक ग्रह जिसके प्रकाश में सभी प्रकार के बैक्टीरिया एवं कीटाणुओं को नाश करने की क्षमता होती है, वह वर्तमान में अपनी शत्रु राशि अर्थात मकर राशि में गोचर में कर रहा है।
जी। जी। जी।
उसके बाद वह पुनः अपनी शत्रु राशि कुंभ में गोचर करेगा और उसके बाद जब मीन संक्रांति होगी, मीन में आएगा मार्च अप्रैल के आसपास, तो उससे मीन संक्रांति से वह अपने आ, अपनी उच्च राशि की ओर अग्रसर होगा।
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है अभी डेढ़ से दो महीना खतरा अभी भी इस वायरस का बरकरार ज्योतिष के एंगल से मैं देख पा रहा हूं। वहीं दूसरी ओर कि अपना सूर्य के अलावा भी हम यदि बात करें तो मार्च के अंतिम सप्ताह में उच्च का मंगल और उसके साथ में शनि की युति होने जा रही है, तो यह भी इस संक्रमण के काल को बढ़ा सकता है।
जी। वैसे इसके लक्षण किस तरह के होते हैं आचार्य, ये भी जानना चाहेंगे आपसे हम, और चिकित्सा के स्तर पर किस तरह की सावधानी बरती जाए ताकि इसका संक्रमण के खतरे को टाला जा सके और बचाव किया जा सके।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इसके संक, जो संक्रमण का है उससे सर्दी व्यक्ति महसूस करता है, कर सकता है, गले में खराश अथवा नाक का बहना और सांस लेने में व्यक्ति को तकलीफ आ सकती है एवं बुखार आ सकता है।
जी।
यह प्रारंभिक इसके लक्षण हैं। और यदि हम बात करने की, समझने की कोशिश करें कि चिकित्सा के स्तर पर हमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए ताकि संक्रमण से हम दूर रह सकें, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि भीड़ भाड़ वाले इलाकों में हम ना जाएं, यात्रा करने से बचें, और जो कि मैंने थोड़ी देर पहले बताने की भी कोशिश की, आर्द्रा वाले इलाकों में नदी, तालाब, तट, समुद्र, इन सब जगहों से हमको दूरी रखनी चाहिए।
जी। जी।
साथ ही हमको मार्केट से जो हम अंडा, दूध इत्यादि लेते हैं तो उसको प्रॉपर तरीके से उबालें। इस अवधि में कोशिश करना चाहिए अगले कुछ महीने नॉनवेज पदार्थ का उपयोग ना करें।
जी।
इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट मुझे लगता है यह भी बताना चाहूंगा कि बच्चे को अगले कुछ महीने कोई सा नया खिलौना ना दिलाएं, क्योंकि अक्सर खिलौने चाइना के मार्केट से आ रहे हैं तो इसमें संक्रमण का खतरा उससे भी हो सकता है।
जी। जी। ये आप ज्योतिष में कोई उपाय है इससे दूर रहने के? क्योंकि चिकित्सा पद्धतियां कई तरह की होती हैं और कई आयुर्वेद भी है, होम्योपैथिक भी है, एलोपैथी भी है, तमाम तरह की पद्धतियां हैं और सबके अपने अपने तरीके होते हैं किसी भी बीमारी का उपचार करने के। ज्योतिष में कोई ऐसा कोई उपाय है जि, जिसको करने से संक्रमण से दूर रहा जा सके?
जी, बहुत ही अच्छा प्रश्न आपने अविनाश जी यहाँ प्रस्तुत किया है और मेरी पिछ, पिछले गत वर्षों की रिसर्च यह कहती है और ज्योतिषी हमारा यह कहता है कि जो मुख्य रूप से रोग का जो आकलन किया जाता है व्यक्ति विशेष की कुंडली के छठवें भाव से किया जाता है। छठवें भाव के जो रोग के मुख्य कारक ग्रह हैं, एक तो शनि है एवं दूसरा मंगल है।
जी।
और मंगल और शनि की ही संबंध में मैं वहां पे पांच मुख्य चीजें ऐसी उपाय बताने जा रहा हूं आज इस चैनल पे, जो कि खासा यदि व्यक्ति उसको अपनाए तो खासे उसको इस संक्रमण को वो दूर कर सकता है।
जी। जी।
वह पांच काली चीजें ऐसी हैं। पहली है लौंग।
जी।
लौंग अगर देखा जाए तो ज्योतिषीय दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह मंगल को आ, का प्रतिनिधित्व करती है एवं कंठ संबंधी बीमारी, विषजनित बीमारियों पे को दूर करने के लिए खासा इसमें प्रभाव डालती है।
जी। जी।
इससे इम्यून सिस्टम सही होता है और इसके अलावा एंटीसेप्टिक एवं एंटी ऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल गुण इसमें पाए जाते हैं जो किसी भी प्रकार के इस प्रकार से वायरस को दूर करने में मदद कर सकते हैं।
जी। जी।
वहीं दूसरी चीज है काली मिर्च। काली मिर्च जो है वो दरअसल शनि का आ, को प्रतिनिधित्व करती है। शनि की खाद्य पदार्थ उसको बोला जा सकता है। और शनि की यदि इसमें बात की जाए तो यह भी सर्दी खांसी एवं पाचन तंत्र इत्यादि के लिए बहुत खासी प्रभावी देखी गई है। तीसरी चीज है काली चीज में मखाना। मखाना दरअसल दिखता तो हमें सफेद है, लेकिन वो पानी के अंदर बीज फॉर्म में होता है, काले रंग का बीज होता है।
जी।
जब उसे पकाया जाता है तो वो सफेद रंग का दाना के रूप में आता है।
जी।
ये तीन प्रकार के जो वात, कत, कफ एवं पित्त होते हैं उनको बैलेंस करता है। इसमें काफी अच्छी मात्रा में फाइबर, पोटेशियम एवं कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है। चौथी चीज है आ, काला तेल। काला तेल अथवा कड़वा तेल भी उसको बोलते हैं, सरसों का तेल। तो इसमें एक स्टडी यह भी है कि व्यक्ति यदि नहाने से पहले अपने थोड़ी सा तेल एक बूंद लेके अपनी नाभि में एवं अपने नासिका पे लगा लेता है तो व्यक्ति को सर्दी और इन्फेक्शन से व्यक्ति दूर रहता है।
जी।
वहीं अंतिम जो चीज, जो काली चीज मैं बताने जा रहा हूं वो है काली मिट्टी। काली मिट्टी में भी अपने आप में जो हमारे प्राकृतिक चिकित्सा में इसका उपयोग अच्छे से होता है, जिसको मड थेरेपी भी कहते हैं। तो पेट इत्यादि के भाग में यदि व्यक्ति के लगा दी जाए नाभि के चारों ओर पंद्रह से बीस मिनट, तो वह उसमें ऐसे गुण होते हैं कि जो हमारे शरीर में विषैले तत्व हैं उनको वो अपने आप में चूस लेती है।
जी जी। जी।
तो ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण चीज है। इसके अलावा जो अंतिम चीज जो मैं बताने जा रहा था वह यह है कि सूर्य का प्रकाश।
हम्म।
सूर्य के प्रकाश में जैसे कि मैंने बताने की कोशिश की, बैक्टीरिया किसी भी प्रकार के बैक्टीरिया हो, फंगल इन्फेक्शन हो अथवा दूसरा संक्रमण का चीज, तो वह मारने की अद्भुत क्षमता होती है।
जी।
तो सूर्य के प्रकाश को हमको लेना चाहिए, नहाने के तत्काल बाद कोशिश करनी चाहिए लेने की। अगर वह आदर्श स्थिति यह होगी कि नाक के अंदर और मुंह खोलें और दोनों कान को भी हम सूर्य की तरफ करें, तो मुझे लगता है कि व्यक्ति को इससे सूर्य का प्रकाश ज्यादा अच्छे तरीके से मिल पाएगा।
जी। जी। आचार्य जी, एक जो आपने काफ़ी जानकारी दी कि पांच जो चीज़ें आपने बताई है, लौंग, काली मिर्च, सरसों का तेल, काली मिट्टी और काला मखाना, ये जो पांच चीज़ें आपने बताई हैं, ये इनके गुण भी आपने बताए कि इनके फ़ायदे क्या हैं और किस तरह से ये आपके शरीर पर प्रभाव डालते हैं। लेकिन अभी जो कोरोना वायरस का जो खतरा मंडरा रहा है सभी के सिर पे, उससे बचने के लिए इनका नियमित इस्तेमाल किस तरह से किया जाए, किस कैसे इनका उपयोग किया जाए ताकि ये अभी, क्योंकि आमतौर पर देखने में आता कोई भी चीज़ होती है या कोई भी दवा है या कोई भी औषधि है, लोग उसी वक्त इस्तेमाल करते हैं जनरली और उसके बाद भूल जाते हैं।
बहुत बढ़िया।
तो अभी तो फिलहाल जो खतरे की घंटी बज रही है, तो उसमें इन पांच चीज़ों का अपनी दिनचर्या में किस तरह से समावेश आदमी करे ताकि अभी जब तक ये संकट है तब तक उससे दूर रहा जा
जी बिल्कुल। देखिए, बड़े व्यक्ति, वयस्क व्यक्ति के लिए मैं सजेस्ट करना चाहूंगा कि वो दो लौंग एवं दो काली मिर्च पूरे दिन के आहार में व्यक्ति चूस के खाए, उसको जिस फॉर्म में आ रहा है उस फॉर्म में खाए, ना कि खाने में डाल के।
जी। जी। जी।
खाने में से दरअसल हम किसी चीज़ को पकाते हैं तो औषधीय गुण उसके खत्म हो जाते हैं।
जी।
बच्चों को यह चाहिए कि एक काली मिर्च एवं एक लौंग पूरे दिन में वो चूस के इत्यादि खा ले।
जी।
यदि कोई व्यक्ति खाने में असमर्थ है, जैसे बच्चे नहीं खा पाते या उनको स्वाद अच्छा नहीं लग रहा, तो ऐसी मात्रा में खाने में डाल के और पानी में उबाल के उस व्यक्ति उनको दिया जा सकता है, तो इससे ये फायदा होगा।
जी। जी।
दूसरा महत्वपूर्ण स्टडी मेरी यह भी इसमें निकल के आ रही है कि हमको चाहिए कि अगले एक से डेढ़ महीने एसी का प्रयोग ना करें, चाहे वो घर हो, दफ्तर हो, कार इत्यादि हो, तो क्योंकि आर्द्रता की मात्रा में यह कीटाणु के पनपने की संभावना मुझे लगता है ज़्यादा हो सकती है।
जी। जी।
और हमारे शरीर का यदि हम पाचन तंत्र, इम्यून सिस्टम अच्छा रखें तो उससे काफ़ी हद तक हम इस संक्रमण से बच सकते हैं।
जी।
इसलिए कोशिश करना चाहिए सुबह अथवा शाम को अथवा दोनों टाइम वज्रासन नामक जो बहुत आसान आसन है उसमें यदि व्यक्ति बैठेगा तो उसको उससे फायदा होगा और उसका पाचन तंत्र अच्छा होगा।
जी। जी। अच्छा जी, एक चीज़ और है, ये जो आप बता रहे हैं, इसके ज्योतिषी उपाय बता रहे हैं, निदान भी आपने बताए, ये जो ग्रहों की चाल है उसके मुताबिक किन किन राशि वालों को कुछ ज़्यादा सावधान रहना चाहिए? क्योंकि अब ये संक्रमण तो ऐसा है कि कोई राशि देख के तो आता नहीं है, लेकिन फिर भी यदि ज्योतिषी एंगल से हम देखें तो किन किन राशियों पर इसका खतरा ज़्यादा है और किन पर कम है, ये भी थोड़ा सा आप इस पर प्रकाश डालें।
बिल्कुल। जी। जी, बहुत ही आ, बहुत ही अच्छा सराहनीय प्रश्न आपने यहाँ प्रस्तुत किया है अविनाश जी, मैं कहना चाहूँगा। और मैं तो मुख्य रूप से एक चीज़ कही गई है, precaution is better than cure.
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि हम सभी राशि वालों को इसको लेके प्रिकॉशन अपनाना चाहिए। हमारा एवं News World का बिल्कुल ऐसा भ्रम डालने का या सनसनी फैलाने का इसमें कोई उद्देश्य इस प्रोग्राम को लेके नहीं है।
जी।
लेकिन यदि हम फिर भी अगर इसको समझने की कोशिश करें तो दो ग्रह ऐसे होते हैं, पहला है राहु, जो कि मुख्य रूप से जहरीले पदार्थ एवं संक्रमण इससे नापा तोला जाता है ज्योतिष में।
जी। जी।
जिन व्यक्तियों की कुंडली में राहु नीच का हो अथवा वर्तमान गोचर की यदि बात करें तो जिन व्यक्ति के लग्न से, अष्टम से, एकादश से एवं सप्तम भाव से इसका गोचर हो रहा है तो उन व्यक्ति विशेष को थोड़ा इन इस संक्रमण काल को, इस संक्रमण को लेकर सावधानी बरतने की आवश्यकता है।
जी। जी। जी।
लग्न से मिथुन राशि का, अष्टम भाव से वृश्चिक राशि का, एकादश से कुंभ राशि का एवं सप्तम जो है कुंभ को धनु राशि के जातकों का सप्तम भाव से राहु का गोचर हो रहा है, तो इसमें थोड़ा इसको उनको सभी को सावधानी रखनी चाहिए। वहीं दूसरा एक ग्रह है शनि।
जी।
शनि क्या करता है कि संक्रमण इत्यादि चीजों को बहुत लंबे समय तक बीमारियों को बढ़ा देता है।
जी। जी।
तो जिस भी व्यक्ति की पत्रिका में मुख्य रूप से इस वक्त धनु, मकर एवं कुंभ राशि के व्यक्तियों पे साढ़े साती का असर प्रभाव है।
जी।
व्यक्ति जिस वो अपनी पत्रिका चेक करवाएं, उन व्यक्ति की कुंडली में यदि शनि नामक ग्रह नीच का है अर्थात मेष राशि का है अथवा शत्रु क्षेत्रीय है, सूर्य या मंगल इत्यादि ग्रहों के उसमें भाव में बैठा है, तो मुझे लगता है उन व्यक्तियों को संक्रमण का इस वक्त ज्यादा खतरा हो सकता है।
जी।
इसके अलावा जो एक महत्वपूर्ण स्टडी यह भी है, जो वह स्टडी यह है कि राहु काल, प्रतिदिन राहु काल दरअसल डेढ़ घंटे का होता है प्रत्येक दिन, और यह राहु काल जो है उस डेढ़ घंटे में संक्रमण के फैलने की सर्वाधिक संभावनाएं राहु काल में होती है।
जी। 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 जी।
तो आ, मैं आज यहाँ प्रत्येक दिन किस वार को रहता है वह अपने पाठकों के जानकारी के लिए बता देता हूँ, ताकि वह उस पर्टिकुलर अवधि में ये विशेष अपना उपाय अपनाएं, जैसे कि मास्क पहन के रहें और भीड़ भाड़ इत्यादि वाली जगहों में राहु काल पे ना जाएं। देखिए, सोमवार को यह सुबह साढ़े सात से नौ राहु काल रहता है, मंगलवार को दोपहर तीन से साढ़े चार, बुधवार को दोपहर बारह से डेढ़, गुरुवार को डेढ़ से तीन, शुक्रवार को सुबह साढ़े दस से बारह, शनिवार को सुबह नौ से साढ़े दस एवं रविवार को शाम साढ़े चार से छः ये रहता है राहु काल।
जी।
तो कोशिश यह करना चाहिए कि राहु काल में व्यक्ति ज्यादा सतर्क रहे एवं सावधानी अपनाए।
ये अच्छा जी, एक बात और है, जैसा आपने अभी बताया कि भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें, नदी तालाबों के किनारे जाने से बचें, ये तमाम चीज़ें। लेकिन कई चीज़ें ऐसी होती हैं हमारी दिनचर्या में शामिल होती हैं, जैसे बच्चों का स्कूल जाना या लोगों का दफ्तर जाना, वहाँ पे जाहिर तौर पे काफ़ी लोगों के साथ उनको काम करना होता है। और स्कूलों में भी जो बच्चे हैं वो भी काफ़ी ग्रुप में रहते हैं, तमाम चीज़ें हैं। तो ऐसी स्थिति में हम डराने की बात नहीं कर रहे अपने चैनल के माध्यम से या किसी कोई भय पैदा करने की बात नहीं है, लेकिन एहतियात ऐसे में बच्चों को क्या बरतना चाहिए, बड़ों को क्या बरतना चाहिए, उनके अभिभावकों को, टीचरों को भी खासतौर से किस तरह का ध्यान देना चाहिए बच्चों पे, ताकि किसी भी तरह का कोई खतरा बच्चों पे ना हो खासतौर से।
बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए, बड़े तो अपनी सुरक्षा अपना लेते हैं किसी भी कारण से।
जी।
यदि हम व्यक्ति बड़ों को बोलते हैं कि व्यक्ति को छींक आ रही है तो उससे दूर रहें, लेकिन बच्चों को तो क्लास में आसपास बैठना ही है, तो बच्चों में भी विशेष तौर से सतर्कता की इसमें आवश्यकता है। और मुझे ऐसा लगता है कि स्कूल कॉलेज के जो भी प्रिंसिपल्स हैं उनको इस समय बहुत ही इस चीज़ को लेकर ध्यान रखना चाहिए।
जी।
उनको यह चिन्हित करना चाहिए ऐसे बच्चों को स्कूल अथवा कॉलेज में कि आ, क्योंकि परीक्षा का भी दौर इस वक्त सामने इस वक्त चल रहे हैं, ऐसा कोई बच्चा जिस व्यक्ति को ऐसा उनको लगे कि उसको लगातार सर्दी खांसी इत्यादि के हो रहा है, तो उसको ऐसे बच्चों से अगर परीक्षा का मामला हो तो अन्य किसी कमरे में बैठा के उसको एग्जाम दिलवाएं, ताकि वह बच्चा उसमें उनसे उससे ये संक्रमण दूसरे उसमें ना फैले बच्चों में।
जी।
यह मुख्य रूप से मुझे ऐसा ऐसा लगता है करना चाहिए। इसके अलावा बड़ों को यह चाहिए कि जो अलग अलग प्रकार के धरने इत्यादि व्यक्ति अभी चल रहे हैं, तो ऐसे भीड़ भाड़ वाली जगहों से, धरने इत्यादि वाली जगहों से उनको थोड़ा दूर रहना चाहिए ताकि संक्रमण इत्यादि ना हो।
जी। जी, जैसे कई बार देखने में आता है आचार्य जी, एक चीज़ और भी है कि जब तक कोई चीज़, एक मानव प्रवृत्ति ही कहेंगे, सिर्फ हमारे देश की बात नहीं कि जब कोई चीज़ एकदम से सामने आती है या कोई डर या भय का वातावरण जिस तरह से कोरोना ने बनाया हुआ है, तभी आदमी सचेत होता है, तभी तरह तमाम तरह के प्रयास करता है और कई उपाय और खोजता है, फिर उन लोगों से जानकारी लेता है और उन पर अमल भी करता है। लेकिन एक आम दिनचर्या में जो होती है, जिस जब जहाँ कोई किसी किस्म का कोई संक्रमण का खतरा नहीं या कुछ नहीं, तो उसमें ज्योतिषी दृष्टिकोण से क्या एक व्यवस्थित और संतुलित दिनचर्या की सलाह देंगे आप लोगों को कि यदि उसको अपनाया जाए जीवन भर, जीवन पर्यंत, तो कोई भी कोरोना आ जाए या कोई भी किसी तरह का संक्रमण आ जाए, उनसे तो बचा ही जा सकता है और स्वस्थ भी पूरी आजीवन रहा जा सकता है। तो ऐसा कोई एक उपाय हमारे दर्शकों को बताइए।
जी। देखिए, ये आपने बहुत बारीकी से अगर अध्ययन किया हो, चाहे ये वायरस हो, इससे पहले मुर्गियों में बर्ड फ्लू आया था, तो मुझे ऐसा लगता है शाकाहार को अपनाना चाहिए।
जी। बर्ड फ्लू आया था, जी। जी।
इस वक्त व्यक्ति ने अपने स्वार्थ के लिए एवं स्वाद के लिए लगातार वह पशुओं का वध कर रहा है, मांसाहार की ओर बढ़ रहा है एवं प्रकृति का बहुत ही ज़्यादा दोहन इस वक्त कर रहा है।
जी। जी। जी।
तो हमको चाहिए यदि हमें स्वस्थ रहना है तो प्राकृ-, प्रकृति की ओर हम बढ़ें, प्राकृतिक
हम्म।
भोजन को अपनाएं एवं मांस इत्यादि, अंडा इत्यादि, इन सब चीज़ों से हम जितना दूरी बनाएंगे, क्योंकि ये हम लगातार देख चुके हैं इन्हीं सब चीज़ों पे यह जी।
चीज़ों का इस्तेमाल करें। जी। जी। क्योंकि अब आचार्य जी एक चीज़ और भी देखने में आया कि अभी पिछले कुछ दशकों में कई ऐसी चीज़ों का चलन जो है नॉनवेज का या जो है नशे की चीज़ों का इस्तेमाल करने का प्रचलन भी बहुत बढ़ा है, बहुत ज़्यादा प्रवृत्ति युवाओं में खासतौर से देखी जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी।
तो ऐसे में एक संतुलित जीवन शैली किस तरह से जी जीना चाहिए व्यक्ति को और किन किन बातों का ज्योतिषी दृष्टिकोण से ध्यान रखना चाहिए कि अपनी राशि के अनुसार या अपने ग्रहों के अनुसार या अपनी कुंडली के अनुसार किस तरह से वो अपना आचार व्यवहार व्यवस्थित और संतुलित बनाए रखें ताकि किसी भी परेशानी से वो बच सके।
बिल्कुल, मैं समझ गया आपका प्रश्न। मुख्य रूप से यही है कि प्रकृति से जुड़े एवं प्राकृतिक भोजन का वो करें एवं जो मांसाहार इत्यादि का त्याग करें।
जी।
इसके अलावा एक महत्वपूर्ण चीज अगर ज्योतिषी दृष्टि एवं धर्म की दृष्टि से अगर इसको ना जोड़ के देखा जाए, ज्योतिषी दृष्टि से मैं बोलना चाहूंगा विशेष तौर पे कि संक्रमण किसी भी प्रकार का हो, संक्रमण को वायु से फैलता है, हवा से फैलता है, तो सभी जानते हैं।
जी। जी।
और ऐसी स्थिति में यदि हम वायु पुत्र हनुमान जी की शरण में जाएं, प्रतिदिन हम हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान चालीसा का पाठ यदि व्यक्तिगत तौर पे कर पाएं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर सामूहिक तौर पे कर पाएं, हम अपने घर पे बैठे हों, माता पिताजी और सभी लोगों के साथ करें, स्कूल और कॉलेज में भी यह परंपरा फैले, तो मुझे ऐसा लगता है किसी भी प्रकार से व्यक्ति के संक्रमण की रक्षा होती है।
जी। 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 जी।
हनुमान चालीसा में भी कहा भी गया है, नाशे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा।
जी। जी।
तो हनुमान जी जो है पवन पुत्र हैं एवं सभी प्रकार के जो वायु से ही संक्रमण इत्यादि फैलते हैं।
जी। जी।
तो और इसमें मैंने पीछे बताने की भी कोशिश की, जिस व्यक्तियों को राहु अथवा शनि की वजह से जिनके पीड़ित हैं अथवा कमजोर हैं, उससे उनको फैलने की सम्मित सर्वाधिक संभावना रहती है।
जी।
यदि हम हनुमत उपासना करेंगे हनुमान चालीसा के माध्यम से, तो मुझे ऐसा लगता है ये हमें, हाँ, ये हमारी रक्षा करेगा।
जी। तो आचार्य जी बिल्कुल सही कहा आपने कि धार्मिक उपाय भी हैं, ज्योतिषीय उपाय भी हैं, निदान भी है, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यदि व्यक्ति अपने आचार व्यवहार में बदलाव लाए, खान पान का विशेष ध्यान रखे, तो निश्चित तौर पर वो स्वस्थ भी रह सकता है, निरोगी भी रह सकता है और इस तरह के संक्रमणों से बचा भी जा सकता है। और जैसा आचार्य जी आपने बताया कि जिन पांच चीज़ें आपने बताई और किन किन राशियों पर कितना प्रभाव इसका पड़ सकता है और नहीं पड़ सकता, और किस तरह से लोगों को अपना ध्यान रखना चाहिए, ये सारी बातों का यदि हमारे दर्शक ध्यान रखते हैं तो निश्चित तौर पर कोरोना वायरस उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। आचार्य जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए। इस विशेष पेशकश में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, बने रहिए आप हमारे साथ। नमस्कार।